हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ अच्छे होंगे, मस्त होंगे और स्वस्थ भी होंगे। तो बिल्कुल आप अभी बिल्कुल पेपर का टाइम चल रहा है, 15 से 27, 27 तारीख को हमारा एग्जाम है। बिल्कुल अपनी सेहत का बिल्कुल ख्याल रखिए भाई, बढ़िया पेट भर भर के खाना खाते जाइए। इसका मतलब ये नहीं एकदम ठूसे पड़े हैं और सोए पड़े हैं, नहीं तो खाते रहिए, हेल्दी खाना खाइए, फ्रूट व्रूट वगैरह लीजिए, फल फ्रूट खाते रहो, जूस वूस बढ़िया पीते रहो। और बाहर का नहीं ले सकते हो, पैसा खर्चा नहीं करना चाहते हो तो नींबू का रस ही पी लो, क्या दिक्कत है, ठीक है। क्योंकि मैं तो वही करती हूँ भाई, नींबू का रस पीती हूँ बढ़िया सुबह सुबह, ठीक। तो आप लोग भी क्या करोगे, आप पहला जो हमारा, किसी ने मुझे कमेंट किया था, किसी बच्चे ने मुझे कमेंट किया था कि मैडम फर्स्ट चैप्टर का जो इम्पोर्टेंट है 5 मार्क्स का जो आता है आप उसको एक बार बता दीजिए, जो कि मैंने पहले ही कहा था कि मैं बताऊंगी जरूर, थोड़ा सा समय लगेगा क्योंकि मुझे पता था पेपर आएगा तो उस समय आप लोग नहीं देखोगे, ठीक है, पेपर के टाइम ही आप लोग देखोगे, इसलिए मैं थोड़ा सा वेट कर रही थी कि पेपर थोड़ा सा आ जाए हमारा 15 से 27, उस बीच में हम फटाफट फटाफट आप लोगों का करवाते जाएंगे, ठीक है। तो घबराएंगे नहीं, जितना भी कोशिश होगा मेरा मैं आप लोगों के लिए करते ही जाऊंगी, आप लोग के लिए तत्पर रहूंगी भाई, ठीक है। तो बस आप लोग मेरा साथ दीजिए, सपोर्ट करते जाइए, आप लोग पढ़ते जाइए बस, ठीक। तो चलिए भाई स्टार्ट करते हैं। जीवों में जनन जो चैप्टर है आपका फर्स्ट यूनिट पिछले साल कट चुका है, 2 सालों से कोरोना ने इस चैप्टर को हटाई दिया था, इस मतलब इस पहले चैप्टर को हटा दिया था, लेकिन इस साल ये बिल्कुल आ सकता है, ठीक है। तो एक ये क्वेश्चन है पहला जिसमें आता है जीवों में जनन के बारे में जो प्रश्न पूछा जाता है, आप लोगों को पता ही होगा बेटा एक्चुअल में जनन क्या जनन क्या होता है, यानी कि प्रजनन क्या होता है, प्रजनन के कितने प्रकार होते हैं, आप लोगों को पता है कि नहीं, मुझे नहीं पता, लेकिन मैं आप लोगों को बिल्कुल इसके बारे में जानकारी देने वाली हूँ, ठीक है। तो आज का हमारा लेसन क्या है, फर्स्ट का class-12th का जो हमारा एग्जाम सीरीज में जो चल रहा है मिशन 2023 में, जिसका पहला जो चैप्टर है जिसके 5 मार्क्स के क्वेश्चन बन सकते हैं, तो इस पर हम बात करेंगे, जो कि है क्या, जीवों में जनन, ठीक है। और वो भी क्या टॉपिक लिखा है भाई, अलैंगिक जनन के प्रकार, क्योंकि ज्यादातर क्वेश्चन ये जो है अलैंगिक जनन का 5 मार्क्स का क्वेश्चन बनता है, क्योंकि लैंगिक जनन हमारे किसमें बेटा, तीसरे अध्याय में, जो कि हमने पूरा कंप्लीट करा दिया है, जो आता है 5 मार्क्स का प्रश्न, ठीक है। तो चलिए भाई स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सीरीज में हम जीवों में जनन में सबसे पहले आप बात करते हैं जनन एक्चुअल में होता क्या चीज है। जनन बेटा क्या होता है, अपने ही समान संतति उत्पन्न करना, वही जनन कहलाता है। हम छठवीं से पढ़ रहे हैं, जब मैं छठवीं क्लास में थी तब भी ये जनन के बारे में मैंने सुना हुआ था, क्योंकि पांचवीं तक हमने नहीं सुना था, ठीक है, हमारे पास इतना दिमाग नहीं था, ठीक। तो छठवीं से बेटा हमने पढ़ना शुरू किया है प्रजनन के बारे में, जो कि अभी तक हमारे काम आ रहा है, ठीक है। तो जनन एक्चुअल में क्या होता है बेटा, अपने समान जीवों को उत्पन्न करना, इसी को बोलते हैं बेटा जनन कहते हैं, ठीक है। अब अपने समान जीवों को जनन करना क्या होगा भाई, ये अब मनुष्य का बच्चा हाथी तो पैदा नहीं कर देता, ऐसा होता है क्या? नहीं भाई साहब, होता ही नहीं है। क्या बोलोगे? तो आप याद रखो कि मनुष्य का, मनुष्य जो होते हैं वो मनुष्य को ही पैदा करते हैं, ठीक है। अब हाथी जो है, हाथी का बच्चा ही होगा ना हाथी, ना कि मनुष्य पैदा कर दे। कुत्ते का बच्चा कुत्ता है ना, मतलब कुत्ता जो रहेगा अपने बच्चे, बच्चा जो पैदा करेगा मनुष्य कर देगा क्या, या बिल्ली कर देगा क्या? नहीं, वो कुत्ता को ही पैदा करता है। इसीलिए वहां पर यह शब्द जुड़ा हुआ है क्या, अपने ही समान संतति को उत्पन्न करना। चलो भाई थोड़ा दिखा देते हैं, ठीक है, रंग बिरंगा। ऐसे तो मैं आप लोगों के लिए रखी हुई हूँ डायग्राम, पर चलो भाई पढ़ना तो है हमको सभी चीज, ठीक। तो चलिए भाई स्टार्ट करते हैं हमारा जनन के बारे में। हम पहला टॉपिक है हमारा जनन, ठीक। तो मेरी राइटिंग पर मत जाया करो तुम लोग, मेरी राइटिंग थोड़ी सी खराब है, है ना। तो जनन, अपने ही समान जीवों को उत्पन्न करना क्या कहलाता है बेटा? जनन कहलाता है, ठीक है। अपने ही समान, एक लाइन में आंसर, अपने ही समान जीवों नहीं लिखती, संतति लिखती हूँ, क्योंकि हमारा ये बायो का लैंग्वेज। अपने ही समान संतति उत्पन्न करना, ठीक है, इसी को क्या बोलते हैं बेटा? जनन या प्रजनन कहते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? जनन या प्रजनन कहते हैं। अपने ही समान संतति को उत्पन्न, जैसे मनुष्य का बच्चा मनुष्य को पैदा करेगा, हाथी का बच्चा हाथी को पैदा करेगा, ठीक, समझ आ रहा है? हाथी हाथी को ही पैदा करेगा, बिल्ली बिल्ली को पैदा करेगी, कुत्ता कुत्ता को ही पैदा करेगा, समझ आ रहा है? तो ये होता है बेटा क्या, जनन कहलाता है, ठीक है। अब बेटा ध्यान रखोगे ये जनन के कितने प्रकार हैं बेटा, ठीक है। तो जनन के कितने प्रकार हैं बेटा? दो प्रकार हैं। कौन कौन से हैं? कौन कौन से होंगे भाई जनन के दो प्रकार कौन कौन से होते हैं? यहाँ पर कहाँ लिखे, यहाँ लिख देते हैं, ठीक है। तो ये जनन हो गया हमारा, और जनन के कितने प्रकार हो गए? दो प्रकार होते हैं, ठीक है। अब बोलोगे मैडम सिर्फ दो क्यों, एक और भी तो होता है, हमने पढ़ा है, हमने बिल्कुल बुक में देखा है, हाँ बिल्कुल होता है, बिल्कुल हम बात करेंगे इसके बारे में भी। तो एक होता है बेटा जिसको हम कहते हैं क्या, अलैंगिक जनन कहते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? अलैंगिक जनन कहा जाता है। दूसरे को बोलते हैं बेटा लैंगिक जनन कहते हैं, ठीक है। तो लैंगिक जनन और अलैंगिक जनन, जनन कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं हमारे, ठीक है। तो कोई नया बात तो है नहीं, हमने दसवीं में पढ़ा हुआ है ना। तो लैंगिक जनन हो गया और अलैंगिक जनन। अब ये अलैंगिक क्या है? अ लग गया, बड़ा सा अ, ठीक है। तो अ जो शब्द है बेटा, अलैंगिक का मतलब होता है इसमें संतति तो बनती है, ठीक है। इसमें क्या होता है, ऐसी जनन प्रक्रिया होती है जिसमें संतति तो बनती है लेकिन बिना निषेचन के ही संतति उत्पन्न हो जाती है। अर्थात इसमें दो बेटा विपरीत लिंगों की आवश्यकता नहीं होती है। क्या नहीं होती? दो विपरीत, ठीक है बेटा, विपरीत लिंगों की आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है, विपरीत लिंगों की आवश्यकता नहीं होती है।
ठीक है, आवश्यकता नहीं होती। अर्थात कोई एक जनक सेल जो होता है, एक पेरेंट कोशिका जो होती है, वही क्या करती है, अपने ही शरीर से एक नया संतान उत्पन्न कर देती है। सपोज अमीबा, अच्छा एग्जांपल देती हूँ, हालांकि हम पूरे प्रजनन की विधियां हम पढ़ने वाले हैं, इसी को चर्चा करेंगे, ठीक है। तो सपोज अमीबा बेचारा, ठीक है, अमीबा बेचारा एक ठो था, है ना, हमारे पास एक ठो था। अब वो क्या बच्चे पैदा करेगी क्या? हाँ बिल्कुल करेगी भाई, संतान तो उसको उत्पन्न करना है, संख्या तो बढ़ाना है ना। लेकिन क्या उसके लिए एक तो शादी करवा दे किसी लड़की के साथ? कोई लड़का है अमीबा, तो क्या हम उसकी शादी करवा दे लड़की के साथ? नहीं ना, हम नहीं करा सकते। क्यों भैया? वो तो अपने आप को ही काट के दूसरा बना लेता है। इसका मतलब ये है बेटा, इसका मतलब ये है, ध्यान रखो कि ये जो हमारा अमीबा होता है बेटा, ये जो अमीबा, हम इसकी किसी के साथ शादी नहीं करवा सकते और बच्चा उत्पन्न नहीं करवा सकते बेटा, ठीक है। बेचारा मतलब क्या है यार, मतलब बिना शादी के ही बच्चा उत्पन्न कर रहा है, ऐसा समझो, ठीक है। किसी लड़की की जरूरत नहीं, किसी लड़के की जरूरत नहीं है। ये अमीबा क्या करेगा, अपने ही शरीर को दो भागों में विभाजित करेगा और यही क्या होगा बेटा, दो भागों में विभाजित करके क्या करता है, दो समान एक जैसे संतान को उत्पन्न कर देता है। मतलब एक जो जनक कोशिका थी अमीबा, वो दो जनक मतलब दो डॉटर कोशिका, जनक क्या बोलोगे, डॉटर, दो पुत्री कोशिका बना देती है। समझ आ रहा है कौन सी पुत्री, अर्थात डॉटर कोशिका बना देती है, अर्थात डॉटर सेल बनाती है। ये अमीबा है, है ना, ये क्या था, एक अमीबा है, और ये अमीबा कैसी थी भाई, जनक है। जनक मतलब होता है पेरेंट, पेरेंट है, पिताजी या माताश्री जो भी है, ठीक है। तो ये जनक है अमीबा, और ये क्या करेगी, अपने शरीर को दो भागों में विभाजित करेगी। इस तरह से बीच में खांच बन जाता है और केंद्रक भी आपस में मुड़ जाता है। एक और डायग्राम बना देती हूँ कि इसके नीचे, तब आप लोग को दिमाग में रहे। ये देखो, ये देखो, ये केंद्रक भी क्या होगा, टू पार्ट्स में इस तरीके से डिवाइडेड हो जाता है और क्या बनेगा भाई, दो अमीबा का निर्माण हो जाता है, ठीक है। अब ऐसा कर देती हूँ, नहीं अब ठीक है, ऐसा गया, ऐसा गया, ये इधर डालो, ठीक है। तो ये रहा अमीबा, एक अमीबा जनक कोशिका से दो अमीबा अर्थात दो पुत्री अमीबा का यानी कि डॉटर अमीबा का फॉर्मेशन या बन जाता है। इतनी बातें क्लियर हो गई। इसका अर्थ मतलब ये हुआ, अलैंगिक प्रजनन में कोई भी जनक कोशिका होती, कोई भी पेरेंट सेल होता है, उसमें दो विपरीत लिंगों की जरूरत नहीं होती है। कोई एक जनक कोशिका अपने ही समान दो पुत्री कोशिका या दो से अधिक पुत्री कोशिकाओं का निर्माण कर देती है। यही कहलाता है बेटा क्या, अलैंगिक जनन कहलाता है। इतनी बातें क्लियर हो गई, चलो भाई हो गई, हो गई, है ना। अब हम दूसरे की बात करेंगे क्या, लैंगिक। फिर हम आएंगे अलैंगिक की पूरी विधियों के बारे में, पहले दोनों के बारे में समझ लो क्या है, ठीक। तो लैंगिक जनन में क्या होता है बेटा, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि हमने थर्ड चैप्टर में इसके बारे में काफी लंबा बात किया हुआ है, ठीक है। तो लैंगिक जनन में क्या करते हैं बेटा, इसमें दो विपरीत लिंगों की आवश्यकता होती है बेटा, दो विपरीत लिंगों की आवश्यकता। अभी दिखाते हैं, एक डायग्राम दिखा देंगे तो फिर दिमाग में ही घूम जाएगा, अरे ये क्या है, है ना। तो अभी लगा देते हैं इसका एक चित्र को, ये देखो दिख रहा है, ये हैंडसम सा लड़का, ठीक है, और ये हुआ मतलब ये लड़की, ठीक, और इनके क्या होंगे भाई, शादी हो जाएंगे तो बढ़िया बच्चे होंगे, है ना। तो ये दोनों जो, ये क्या है, मेल है और ये क्या है भाई, फीमेल है, अर्थात दो अपोजिट जेंडर है, अपोजिट यानी कि विपरीत लिंग है, यानी कि लैंगिक जनन विधि यानी कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ऐसा रिप्रोडक्शन है, ऐसा जनन विधि है जिसमें दो विपरीत लिंगों की आवश्यकता होती है, ठीक है। और इस विपरीत लिंगों की आवश्यकता में क्या बनता है भाई, युग्मक आपस, इन दोनों के युग्मक जो होते हैं आपस में संलयित होते हैं। और युग्मक ये क्या है, ये स्पर्म है अर्थात शुक्राणु, है ना, और ये क्या है, ओवम अर्थात अंडाणु, है ना, ये दोनों क्या है, गैमेट है, ठीक। तो अंडाणु कहाँ से क्रिएट हुआ, फीमेल, फीमेल निकालता है अंडाणु ओवरी से, हम लोग को पता है, शुक्राणु मेल से, और शुक्राणु अंडाणु जब आपस में दोनों गैमेट यानी कि युग्मक आपस में जब मिलते हैं बेटा तो क्या बना लेंगे, दोनों आपस में मिलकर के क्या बनाएंगे, जायगोट बना लेंगे बेटा, यानी कि युग्मनज बना लेते हैं, ठीक है, युग्मनज या हम इसी को क्या बोलेंगे, जायगोट कहते हैं, ठीक है। और जब जायगोट यानी कि फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होगी, स्पर्म ओवम आपस में मिलेंगे यानी कि निषेचन की प्रक्रिया होगी और क्या बना देगा, एक युग्मनज से भ्रूण का निर्माण हो जाता है। समझ आ रहा है? तो कहने का तात्पर्य मेरा ये है कि लैंगिक जनन विधि ऐसी जनन विधि होती है जिसमें दो विपरीत लिंगों की आवश्यकता होती है और दोनों ही विपरीत लिंग से दो युग्मक का निर्माण होता है, अर्थात फीमेल यानी कि, अ, हम इसमें बात करें, स्त्री में बात करें यानी कि फीमेल में बात करें, मादा में, तो उसका जो गैमेट है जिसको हम कहते हैं अंडाणु बेटा, और मेल के गैमेट को कहते हैं शुक्राणु, और आपस में जब फ्यूज होगा तो बनेगा युग्मनज अर्थात जायगोट, और एक नया संतान उत्पन्न हो जाता है। समझ आ रहा है? तो दो विपरीत से एक बच्चा बन जाता है, ठीक है। तो ये रहा आपका लैंगिक प्रजनन विधि। इतनी बातें क्लियर हो गई होगी, उम्मीद करती हूँ हो ही गया होगा, ठीक है। तो चलो भाई अब हम बात करेंगे क्या, जो हमारा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो पेपर में आता है, ये मैंने बात कर दी है, नर मादा, नर युग्मक, मादा युग्मक, शुक्राणु, अंडाणु और युग्मनज अर्थात शिशु के बारे में हम बात कर चुके हैं। अब हम बात करने वाले हैं बेटा क्या, अलैंगिक जनन के प्रकार के बारे में, जो कि बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फाइव मार्क्स का क्वेश्चन है, और ये आपको अगर पेपर में आया तो लिख करके आना ही पड़ेगा विथ डायग्राम, ठीक है। फाइव मार्क्स के लिए हमको क्या चाहिए, डायग्राम, फ्लो चार्ट, ऐसी बनाना आपको फ्लो चार्ट, ठीक है। लेकिन आप बढ़िया ऐसा बनाना भाई, ऐसा ऐसा करके, ठीक है, नीचे करके, मेरे पास जगह नहीं था तो मैं ऐसा ना करके अलग अलग कर दी हूँ, ठीक है।
तो देखो भाई, अलैंगिक जनन के प्रकार, टाइप्स ऑफ असेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अब ये क्या है भाई, हम इसके बारे में बिल्कुल बात करेंगे। सबसे पहले अलैंगिक जनन हमने देख लिया, इसके कौन कौन से प्रकार अर्थात विधियां होती है, इसके बारे में बात करेंगे। तो पहला जो विधि होता है बेटा, जिसको हम कहते हैं क्या, विखंडन कहते हैं। क्या बोलते हैं भाई, विखंडन, यानी कि फिजन कहते हैं, ठीक है। सेकंड जो होता है जिसको हम कहते हैं बेटा कलिकायान, मुकुलन आपने सुना है, दसवीं में पढ़ा है, याद करो मूर्खो, सुनते नहीं हो, समझते नहीं हो, बस अपना ही चलाना है तुम लोगों को, है ना। तो आप लोग याद रखो, कलिका को ही हम मुकुलन कहते हैं। एक मेरे इस क्लास का ही बच्चा है, मेरे, मेरा ही स्टूडेंट है, वो मुकुलन को बोलता ही नहीं है, खाली कलिकायान करते हैं। अरे बेटा, मुकुलन को भी कलिकायान कहते हैं, कलिकायान को ही मुकुलन कहते हैं, दोनों एक ही चीजें हैं, ठीक है। तो आप लोग गलत गलत नहीं पढ़ा करो भाई, दोनों एक ही चीज है, दोनों को बोला करो। अब क्या पता ये ना देकर कि ये दे दे और ये देना देकर ये, तो, तो कंफ्यूज हो जाओगे, है ना। तो आप लोग दोनों याद रखो, ठीक है। इसको बोलते हैं बडिंग। थर्ड है बीजाणु द्वारा, किसके द्वारा, बाय स्पोर, बीजाणु बीज खाते हैं ना, उसके द्वारा। और फिर नेक्स्ट है आपका क्या, खंडी भवन या यानी कि फ्रेगमेंटेशन। दूसरा है पुनरुद्भवन यानी कि रीजनरेशन। आपने बहुत पढ़ा होगा, दसवीं का चैप्टर पढ़ा ही होगा, उम्मीद करती हूँ, ठीक है। कोरोना का नहीं पढ़ा है मैम, नहीं बोल देना मुझे, ठीक। तो चलो भाई स्टार्ट करते हैं। एक चीज और, ये जो हमारा विखंडन की प्रक्रिया होती है वो दो तरीके से होती है, जिसको हम कहते हैं क्या, एक होता है बाइनरी फिजन यानी कि द्विखंडन बेटा, और दूसरा जो होता है बहुविखंडन। बहुत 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 इंपॉर्टेंट, ठीक है, दोनों ही इंपॉर्टेंट है, विखंडन और बहुविखंडन विद एग्जाम्पल, दोनों को याद रखोगे, ठीक है। तो चलो एक एक को शुरुआत करते जाते हैं, लिख लिख के नहीं बताऊंगी, डायग्राम रहेगा, फटाफट बताऊंगी और फटाफट आपको सिर्फ रिवीजन करना है, ठीक है। चलो भाई, तो विखंडन यानी कि फिजन कितने प्रकार के होते हैं बेटा, दो प्रकार के होता है। पहला क्या, द्विखंडन और दूसरा बहुविखंडन। नाम से स्पष्ट है बेटा, द्वि मतलब दो, यानी कि एक जो कोशिका रहेगी वो दो भागों में डिवाइडेड होकर के दो पुत्री कोशिका का निर्माण कर देगी। इतनी बातें क्लियर हो गई। बहुविखंडन मल्टीपल का मतलब होता है एक ही जनक कोशिका से बहुत सारे डॉटर सेल यानी कि बहुत सारे पुत्री कोशिकाओं का निर्माण हो जाएगा, यही कहलाता है क्या, मल्टीपल फिजन कहलाता है। इतनी बातें क्लियर हो गई। चलिए भाई, तो अब हम क्या बनाने वाले हैं, द्विखंडन यानी कि बाइनरी फिजन के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो जैसे कि मैंने अभी बताया कि आप लोगों को कि अमीबा जो होता है, अमीबा यानी कि जनक अमीबा कोशिका जो होती है, यानी कि पेरेंट अमीबा जो होता है, जैसे ये एक अमीबा है, ठीक है, अभी ये दिख नहीं रहा होगा, व्हाइट व्हाइट दिख रहा होगा, अभी लोग को बता देती हूँ क्या है, ठीक। तो ये एक अमीबा हमने बनाया हुआ था, ये पेरेंट अमीबा है, ये क्या है हमारा पेरेंट अमीबा, ठीक है, क्या है भाई, पेरेंट अमीबा है। और ये पेरेंट अमीबा जो होता है पहले क्या करता है, इलोंगेट होता है, दीर्घीकरण होता है इस अमीबा का, ठीक है। तो इलोंगेशन ऑफ न्यूक्लियस, न्यूक्लियस का भी क्या हो रहा है, इलोंगेशन हो रहा है, न्यूक्लियस क्या हो रहा है, बड़ा हो रहा है, ये दिख रहा है अंदर में न्यूक्लियस, ये अंदर में न्यूक्लियस और बाहर में क्या है, ये अमीबा का चित्र है, ठीक है। तो इलोंगेशन ऑफ न्यूक्लियस क्या होगा भाई, इलोंगेशन ऑफ न्यूक्लियस यानी कि दीर्घीकरण, केंद्रक का क्या होता है, दीर्घीकरण होता है, ठीक है, किसका? न्यूक्लियस का, केंद्रक का होता है। इतनी बातें क्लियर हो गई। तीसरा क्या होगा भाई? केंद्रक डिवीजन हो जाता है और साइटोप्लाज्म भी, दोनों साइटोप्लाज्म एक दूसरे ऊपर खिंचाव बनेंगे, खांच बन जाएगा और ये जो खांच होता है बेटा आपस में अलग होना शुरू हो जाएगा और दो अमीबा का निर्माण कर देगा, टू डॉटर अमीबा का निर्माण करता है। सेम यही चीज है, एक अमीबा आगे चल के खांच बना ली, देखो ग्रू बना हुआ है और दो भागों में डिवाइडेड हो गया, पहले न्यूक्लियस डिवाइड होता है फिर आपका सेल साइटोप्लाज्म भी डिवाइडेड होता है, ठीक है। तो ये द्विखंडन। अब दूसरा क्या लिखा बेटा, इसको हम कहते हैं क्या, बहुविखंडन अर्थात मल्टीपल फ्यूजन। अब ये क्या है, ठीक है, तो देखो मल्टीपल फ्यूजन में अमीबा भी है एक उदाहरण और दूसरे क्या है प्लाज्मोडियम। दोनों को याद रखोगे, प्लाज्मोडियम को भी और अमीबा को भी। अब दोनों में क्या होता है वो याद रखो, ठीक है। जैसे मान लो जाए एक ये क्या है पेरेंट सेल है किसका, ये पेरेंट सेल है किसका, प्लाज्मोडियम का, ठीक है। तो प्लाज्मोडियम में देखो एक चीज आप लोग को याद होगा, एक सिचुएशन आप समझो, एक अनुकूल परिस्थिति और एक होता है प्रतिकूल परिस्थिति, ठीक है। अनुकूल परिस्थिति मतलब अभी आप ढल गए हो, जहां हो आप उन्हीं के अनुरूप ढल गए हो। मान लो जाए अचानक से एकदम बरसात हो जाए, मस्त अच्छा सा मौसम है और अचानक से क्या हो जाए, बरसात हो जाए, या ठंडी में बरसात हो जाए, या हम यूं कहें कि अचानक से हम कैसे सिचुएशन में चले जाएं, प्रतिकूल परिस्थिति जा। अभी गर्मी है हमारे छत्तीसगढ़ में, कैसा है, अच्छा अनुकूल वातावरण, अचानक से मेरे को भेज दो भाई शिमला मनाली गए, तो ऐसी चली जाऊंगी क्या मटकते मटकते? नहीं ना, मैं क्या करूंगी, मैं बढ़िया कोट वोट पहन करके जाऊंगी, ठीक है, क्यों, वहां ठंडी है इसलिए। तो वो मेरे लिए कैसा वातावरण है, प्रतिकूल वातावरण। अभी मेरा वातावरण छत्तीसगढ़ में कैसा है, अनुकूल वातावरण, समझ आ रहा है। तो जब सिचुएशन चेंज हो जाता है तो क्या होता है, इस जो आपका बहुविखंडन की प्रक्रिया में क्या होगा, इस सिचुएशन में जब अनुकूल परिस्थिति रहती तब तो अपने आप को डिवाइडेड करेगा, एक से दो कोशिका बनाएगा, लेकिन जब प्रतिकूल परिस्थितियां आती है तब वो अपने शरीर के बाहर एक सिस्ट का निर्माण कर देता है, सिस्ट, सिस्ट का निर्माण कर देता है, इसको बोलते हैं पुटी, ठीक है, पुटी या सिस्ट भी कहते हैं इसको, ठीक है, पुटी या सिस्ट कहा जाता है। सिस्ट, सिस्ट का निर्माण करता है, कवच एक प्रकार से बोल सकते हो, लेयर, सिस्ट लेयर, ठीक है। अब इसके अंदर बहुत सारे, जो एक न्यूक्लियस था वो बहुत सारे न्यूक्लियाई बना देता है, बहुत सारे क्या बनेगा, न्यूक्लियाई बन जाता है। कौन से स्टेज में, जब सिस्ट बाहर में प्रतिकूल परिस्थिति आएगी तब सिस्ट के बाहर, मतलब सिस्ट जो है इसके अंदर में बहुत सारे क्या होंगे, आपका न्यूक्लियाई बन जाता है, ठीक है। लेकिन जब जैसे वो अनुकूल परिस्थिति में, ये तो प्रतिकूल परिस्थिति में था, जैसे वो अनुकूल परिस्थिति में आता है सिस्ट जो होता है ब्रेक डाउन हो जाएगा, सिस्ट बाहर से टूट जाएगा, है ना, ब्रेक डाउन हो जाएगा और अंदर के जितने भी डॉटर न्यूक्लियाई सेल होते हैं वो बाहर रिलीज हो जाते हैं, ठीक है। तो ये बहुत सारे न्यूक्लियस का निर्माण करते हैं, बहुत सारे न्यूक्लियाई का बनाते हैं, ठीक है। वैसे ही अमीबा में होता है, अमीबा में देखो बहुत सारे तीन लेयर तीन लेयर बन गए हैं सिस्ट के, जो अमीबा को प्रोटेक्ट करने का काम करता है, ठीक है। कब, कौन से सिचुएशन में? प्रतिकूल परिस्थिति में सिस्ट बनाता है, अनुकूल परिस्थिति में सिस्ट हट जाता है, नष्ट हो जाता है, ठीक है, और बहुत सारे डॉटर न्यूक्लियाई का निर्माण कर देते हैं, ठीक है। तो ये बहुत सारे स्पोर बना और ये सिस्ट हटा तो यंग अमीबा बन जाता है। इसका मतलब ये कि मल्टीपल फ्यूजन में बस इतना याद रखो, एक जो पेरेंट सेल होता है वो बहुत सारे आपके बहुत सारे डॉटर न्यूक्लियस का निर्माण करते हैं, ठीक। चलो नेक्स्ट आते हैं हम क्या भाई, बहुविखंडन हो गया, इसकी प्रक्रिया हमने देखो, देखो बहुविखंडन में क्या लिखा है, बहुविखंडन विखंडन भी अलैंगिक प्रजनन की ही प्रक्रिया होती है जिसमें जनक कोशिका कई नए जीवों का निर्माण करती है, ये तो है ही, ठीक है। ऐसा कब होता है? जब एक कोशिकी जीव के आसपास सिस्ट बन जाता है। सिस्ट का बनना इंपॉर्टेंट है, सिस्ट बनेगा तब बहुत सारे न्यूक्लियस का निर्माण हो जाएगा, ठीक है। इस पुटी सिस्ट के भीतर जीव का नाभिक कई छोटे छोटे नाभिक में टूट जाएगा। जब अनुकूल परिस्थिति बनती है तो सिस्ट विभाजित होगा, सिस्ट नष्ट हो जाएगा और उसके भीतर कई सारे जो संतति कोशिकाएं मुक्त हो जाएंगी, ठीक है, जैसे प्लाज्मोडियम में और अमीबा में सेम वही चीजें हैं, ठीक है। चलो कलिकायान यानी कि मुकुलन, ये क्या है भाई? हाइड्रा, याद करो वो हाइड्रा को हमने दसवीं में पढ़ा हुआ है, ठीक। तो अब कलिकायान में क्या होता है बेटा, एक जो हाइड्रा का प्लांट होता है, ये रहा हमारा क्या, हाइड्रा का प्लांट हमने बना दिया, मान लो ये, ठीक है। तो ये जो हाइड्रा का प्लांट जो बना हुआ है इस तरीके से, हाइड्रा एक हाइड्रा है। अब इस हाइड्रा में क्या होता है बेटा, बडिंग हो जाती है, बड बड बन जाता है, ठीक। और ये जो हाइड्रा में जो बड बना है बेटा, यही आगे चल के ग्रो करेगी और एक यंग हाइड्रा का निर्माण करेगी। ये देखो बड बना, इसको हम क्या बोलते हैं बेटा, बड कहते हैं। ये क्या है, ये जो बना हुआ है इसको बोलते हैं बड यानी कि कलिका, ठीक है। इसीलिए इसका नाम क्या है, कलिकायान, मुकुलन, बडिंग, बड मतलब बनना, ठीक है। तो ये एक, ये जो एक हाइड्रा है पेरेंट हो गया। अब इस हमने दो दो जनकों की आवश्यकता है कि यहाँ पर नहीं, याद रखना, ठीक है। एक जो हाइड्रा पौधा होता है उसके शरीर पर एक उभार बन जाता है जिसको हम बड कहते हैं, और यही बड आगे चल के क्या होगा भाई, ग्रो करते जाएगा। यही बड क्या करेगा, आगे चल के ग्रो करेगा, और एक सिचुएशन के बाद जब ये मेच्योर हो जाता है तो एक यंग हाइड्रा प्लांट को जन्म देता है, ठीक है। ये जो ग्रो हुआ हुआ आपका जो हाइड्रा है, आगे चल के यही जो होता है यंग आपके हाइड्रा प्लांट को बना देता है, क्योंकि जब मैच्योर होगा तो यहाँ से टुकड़ों में नीचे गिर जाएगा और एक नया हाइड्रा प्लांट बना देगा इस तरीके से। समझ आ रहा है कहने का मतलब? एक हाइड्रा पौधा जो है उसमें बड आया और बड विकसित हुआ, उसके शरीर पर ही विकसित होगा और आगे समय आने पर जब परिपक्व हो जाएगा तो ये गिर जाएगा और एक नया हाइड्रा पौधा बना देता है। इसीलिए हम इसको बोलते हैं बेटा कलिकायान या मुकुलन कहते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? मुकुलन कहते हैं, कलिकायान, ठीक है। चलो जैसे सिस्ट, इसमें भी होता है, इस्ट में भी ये चीजें देखने को मिलती है, ठीक है। तो दोनों का याद रखना, इस्ट का भी याद रखना। मान लो एक नंबर का क्वेश्चन आ गया तो फिर कैसे करोगे, तो ये दोनों को आपको याद रखना है, ठीक है बेटा। क्यों? क्योंकि भाई इस्ट में भी आता है, पूछ दिया मुकुलन की विधि हाइड्रा के अलावा किसमें होता है, तो आपको याद होना चाहिए। ऑप्शन कलिका, सॉरी इस्ट, इस्ट को भी याद रखो, इस्ट में भी होता है, तो ये पेरेंट इस्ट हो गया, है ना। ये देखो ये पेरेंट इस्ट हो गया और इसमें एक न्यूक्लियस हो गया, आगे चल के उभार बन गया, इस फॉर्मिंग ऑफ बड बन गया, है ना। ये क्या है, बड है, और यही बड जो आगे चल के डेवलपमेंट होगा, और एक जो न्यूक्लियस था इसके अंदर वो आगे चल के बड में भी गया, दूसरे न्यूक्लियस, दो न्यूक्लियस बन जाए खिंचाव होकर के, और वैसे ही डॉटर इस्ट का निर्माण हो जाता है, ठीक है। ये था आपका इस्ट का। थर्ड बेटा बीजाणुओं के द्वारा, तो अब बीजाणुओं के द्वारा बेटा आपको याद रखना है क्या, पेनिसिलियम में कोनिडिया बन जाता है। ये आपको दिखाई दे रहा है पेनिसिलिन का प्लांट कैसा दिखाई दे रहा है भाई, इस तरीके से ब्रांचेस में आपको दिखाई देता है, ठीक है। ये क्या है बेटा, ब्रांचेस में आपको दिखाई दे रहा है ऐसा, ठीक है, ऐसा ऐसा दिखाई देगा ब्रांचेस में। और इसी के ऊपर बेटा क्या होता है, बहुत सारे कोनिडिया का फॉर्मेशन हो जाता है, ऐसे ऐसे, ठीक है। क्या बोलेंगे, ऐसे ऐसे करके, ज्यादा ही बड़ा बन गया लगता है, ठीक है। ये हो गया आपका इस तरीके से, ये कोनिडिया बाइस्पोर कोनिडिया के द्वारा होता है, ठीक है। तो पेनिसिलियम में बेटा ये क्या है, कोनिडियोफोर इसको कहते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं बेटा, कोनिडियो फोर कहते हैं। लेकिन ये जो पार्ट होता है ऊपर का भाग जो होता है इसी को कहते हैं कोनिडिया। और कोनिडिया ही जो होता है हवा के माध्यम से उड़कर या जल के माध्यम से जो जैसा भी बोलो, तो ये जब उड़ करके जब ये नीचे दूसरे जगह जर्मिनेट होता है तो एक यंग पेनिसिलियम का प्लांट बना देता है। राइजोपस में भी ये चीज देखने को आपको मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा पढ़ते हैं क्या लिखा है भाई, स्पोर का निर्माण एक कोशिकी और बहुकोशिकी। अच्छा ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एक कोशिकी और बहुकोशिकी दोनों ही जीवों में होता है, या तो वो सिंगल सेल हो जाए या तो वो कैसा हो जाए, आपका द्विकोशिकी हो जाए, यानी कि एक कोशिकी और बहुकोशिकी दोनों ही जीव हो सकते हैं। द्विकोशिकी नहीं बोलोगे इसको, बहुकोशिकी बोलोगे, ठीक है। तो दोनों में प्रक्रिया में होता है। बीजाणु निर्माण में जनक पौधा अपने बीजाणु यानी कि बाइस्पोर में सैकड़ों प्रजनन इकाइयां पैदा करते हैं, यानी बहुत सारे बीजाणु को पैदा करते हैं। जैसे चना खाते हैं तो कैसे दिखाई देता है, बहुत सारे चना बूट अपन खाते हैं ना, चना बूट इतने सारे चना को उगा दोगे तो एक नया चना जर्मिनेट हो जाता है, वैसे ही समझो, ठीक है। तो ये हो गया। जब पौधों की यह बीजाणु पेटी फटती है, फट जाएगा तो फिर हवा के माध्यम से भोजन मिट्टी कहीं पर भी बिखर जाएगा और नया पौधा बना देता है। देखो उदाहरण लिखो, याद करो, रटो उदाहरण को, राइजोपस म्यूकस, ये राइजोपस, राइजोपस है ना, तो राइजोपस म्यूकर ये आदि में क्या होता है, बीजाणु का निर्माण होता है। इतनी बातें क्लियर हो गई।
चलो भाई नेक्स्ट क्या है? खंडी भवन या पुनरुद्भवन। अब खंडी भवन अलग होता है, पुनरुद्भवन अलग होता है, दोनों चीज को याद रखो, कई सारे बुक में या करके भी दिया हुआ है, तो मैं दोनों को अलग अलग करके बताने वाली हूँ, ठीक है। तो सबसे मैं पहले बात करूंगी क्या, रीजनरेशन अर्थात पुनरुद्भवन के बारे में मैं बात करूंगी, ठीक है। तो पुनरुद्भवन में क्या होता है भाई, एक ठो खाली पेज दे दो भाई मुझे, खाली पेज, खाली पेज, हाँ ये रहा हमारा खाली पेज, ठीक। तो हमने क्या पढ़ा, पुनरुद्भवन यानी कि फ्रेगमेंटेशन। फ्रेगमेंटेशन में क्या होता है बेटा कि एक जो प्लेनेरिया होता है, प्लेनेरिया देखो इस तरीका, इस तरीके का जीव होता है प्लेनेरिया, ज्यादा अच्छा बना देती हूँ नहीं, ये ऐसा एक जीव है, बढ़िया आंख जैसा दिखाई देता है, ऐसा एक प्लेनेरिया, ठीक है। तो इस प्लेनेरिया जो होता है, प्लेनेरिया को आप किसी भी हिस्से से काट दो, ये इस प्लेनेरिया के आप चाहो तो इस हिस्से से काट दो, चाहे इस हिस्से को काट दो, प्लेनेरिया के किसी भी हिस्से से काटोगे, जहां से कटिंग होगा उस पार्ट से एक नए प्लेनेरिया बन जाता है। इसी को हम लोग कहते हैं रीजनरेशन। मान लो जब मैं ऊपर वाला पार्ट काट दी, ठीक है, अभी देखो मैं काट के एक नया बना दे रही हूँ। मान लो जब मैंने ऊपर वाला पार्ट काट दिया, ऊपर वाला हिस्से को मैं अलग कर दे रही हूँ इस तरीके से, है क्या, अरे ये उल्टा हो गया, ठीक है। तो ये ऐसा हिस्सा बना हुआ है ना इस तरीके से, ऐसा ऐसा, ठीक है। तो ये ऊपर वाला हिस्सा कट गया है ना, ये ऊपर वाला हिस्सा कट गया, बीच का ये वाला हिस्सा कटा और नीचे का ये वाला हिस्सा कटा, ठीक है। तो ये देखो ये तीन हिस्से में हमने क्या कर दिया, इसको बांट दिया, इधर इधर और इधर, तीन हिस्से में बांट दिया। अब ये जो बटा हुआ है ऊपर वाला हिस्सा जो है, है ना, ऊपर वाला जो हिस्सा आपका सिर वाला जो हिस्सा दिखाई दे रहा है, ये क्या करेगा बेटा, एक नया प्लेनेरिया बना देता है इस तरह से, यंग प्लेनेरिया, समझ आ रहा है। बीच वाला हिस्सा बेटा कटा हुआ है तो ये भी क्या करेगा, एक नया प्लेनेरिया इस तरीके से बना देता है बेटा, ठीक है। दूसरा हो गया, तीसरा वाला जो हिस्सा है ये भी क्या करेगा बेटा, एक नया प्लेनेरिया इस तरीके से बना देता है, ठीक है। ये तो तीन प्लेनेरिया बन गए। ये क्या बन गया, प्लेनेरिया, रीजनरेट हो गया, रीजनरेशन हो गया इसका, रीजनरेट हो गया, पुनरुद्भवन हो गया, फिर से बना लिया। मतलब अगर किसी कारणवश इसका एक्सीडेंट हो गया और कट फट गया, ठीक है, तो फिर ये भाई हर हिस्से से एक नया प्लेनेरिया जनरेट कर देता है, ठीक है। चलो भाई आगे देखते हैं हमारा क्या था, खंडी भवन के बारे में बात करें। खंडी भवन क्या होता है, चलो इसको भी देख लो भाई, खाली पेज खोलो, खाली पेज खोलते हैं, ठीक है। चलो ये हमारा खंडी भवन। तो खंडी भवन के बारे में बात करेंगे बेटा। खंडी भवन क्या होता है, तो खंडी भवन में याद रखोगे आपने स्पायरोगायरा का नाम सुना है ना, स्पायरोगायरा लिख देती हूँ, ठीक है, स्पायरो गायरा, ठीक है। अभी दोनों का लिखा हुआ भी बताती हूँ ना। स्पायरोगायरा में क्या होता है बेटा, ये देखो ये स्पायरोगायरा है, ठीक है, और इस स्पायरोगायरा के देखो ये इस तरीके से ना ऐसा ऐसा बना देती हूँ, ये स्पायरोगायरा है। स्पायरोगायरा में आप इसको कहीं से भी खंडित कर दो, तोड़ दो, ये हर, जैसे ये मान लो जाए एक खंड टूटा, ये दूसरा खंड टूटा, ये तीसरा खंड टूटा, ठीक है, तो हर खंड से भी एक नया स्पायरोगायरा बन जाता है, ठीक है। हर एक खंड से एक नया स्पायरोगायरा जो है बन जाता है। ये रीजनरेशन के जैसा ही दिखाई दे रहा है, हालांकि ये खंडों में विभक्त होता है, ठीक है। तो ये है क्या स्पायरोगायरा, तो खंडों में विभक्त होता है और हर खंड से एक नया स्पायरोगायरा बना देता है। एग्जाम्पल को याद रखोगे, ठीक। चलो भाई, अब क्या बचा हमारा, खंडी भवन भी हो गया। अच्छा, खंडी भवन का एक और उदाहरण भी याद रखोगे, एनीमोन, ठीक है। एनीमोन स्पायरोगायरा जो कि एक पौधा है, और समुद्री एनीमोन ये भी आपका समुद्र में पाया जाता है। तो याद रखोगे स्पायरोगायरा क्या है, प्लांट है, ठीक है। इसका डायग्राम कहाँ है भाई स्पायरोगायरा का, अच्छा नहीं रखा हुआ है, बता देंगे, ठीक है। तो ये क्या है भाई, खंडी भवन में बहुकोशिकीय जीवों में होता है खंडी भवन। तो स्पायरोगायरा कैसा है, बहुकोशिकीय जीव होता है, और ये बहुकोशिकीय जीव परिपक्व होने पर दो या अधिक टुकड़ों में बढ़ जाएगा और हर टुकड़े से एक नया जीव उत्पन्न होता है। तो स्पायरोगायरा में होता ही, अभी दिखाई डायग्राम आप लोगों को, और एनीमोन में भी होता है, ठीक है। तो ये दोनों में ही होता है, दोनों को याद रखिए, एनीमोन है। चलो अब क्या है भाई, हमारा जो पुनरुद्भवन लिखा वाला उसको भी देखो क्या लिखा है। अगर जनक जीव का शरीर यदि कहीं से कट जाता है या कटा हुआ भाग प्रत्येक हिस्से से पुनर्जनित, हमने देखा ना आपके प्लेनेरिया को अलग अलग भागों में हमने क्या किया, यहीं पर देखो डिवाइडेड कर दिया है। यहाँ पर डायग्राम अच्छे से नहीं दिख रहा होगा, चलो कोई बात नहीं, ठीक। तो ये था हमारा पूरा क्या फाइव मार्क्स का क्वेश्चन जो कि अलैंगिक जनन का प्रकार था। अच्छा ये लास्ट देख रहे होगे कायिक प्रवर्धन लिखा है, तो कायिक प्रवर्धन उसको आगे नेक्स्ट टॉपिक में बता दूंगी। कायिक कुछ नहीं, बहुत ईजी है। पौधे के किसी भी भाई, कायिक जो प्रवर्धन होता है वो प्लांट में होता है। पौधे के किसी भी भाग की बात करो, चाहे जड़ हो, तना हो, पत्ती हो, है ना, तो उनसे एक नए जाति की उत्पत्ति हो जाती है। आपने पढ़ा है कि अजूबा प्लांट, हम बचपन के समय जब मैं स्कूल पढ़ा करती थी तो अजूबा अपने कॉपी में रखती थी, उससे जड़ निकलते थे, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि पौधे के किसी भी हिस्से से एक नए पौधे की उत्पत्ति जब हो जाती है तो उसको हम कहते हैं कायिक प्रवर्धन कहते हैं, ठीक है। उसको आगे नेक्स्ट टॉपिक में अगर आप लोग बोलोगे तो मैं उसको आगे चल के और बताते जाऊंगी। तो तब तक मुझे इजाजत दो भाई, क्योंकि अभी पेपर का सीजन चल रहा है, ज़्यादा लंबा और नहीं खींचूंगी, टॉपिक बता के खत्म करूंगी और बहुत सारे बनाते जाऊंगी आप लोग के लिए वीडियो, ठीक है। तो चले भाई, मिशन 2023 में हमारा ये टॉपिक भी पांच मार्क्स का खत्म हो चुका। आगे और आप लोग को चाहिए तो मुझे कमेंट करते जाओ, मैं आप लोगों के लिए मेहनत करते जाऊंगी, ठीक। तो चलिए भाई इजाजत दीजिए, धन्यवाद।